गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। अगले वीडियो में हम बताए थे कि present continuous tense के बारे में बताए थे और उसमें बताए थे कि नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे कि वो दो प्रकार के होते हैं। तो उ-, उस चीज़ को आज हम सोल्व करेंगे। Present continuous tense दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं वन टाइम के लिए, एक होते हैं रेगुलर टाइम के लिए। जो काम एक बार हो उसे वन टाइम कहेंगे तो वो present continuous tense में बनेगा, और जो काम डेली हो रहा है, रेगुलर हो रहा है, उसे प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में बनाएंगे। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और ये सबसे पहले देखिए, मैं पढ़ रहा हूँ, तो मैं पढ़ रहा हूँ तो इसको आप बताइए कि ये वन टाइम है या रेगुलर टाइम है। तो ये रेगुलर टाइम है, रेगुलर टाइम है तो ये कैसे बनेगा, I read. कैसे बनेगा, I read बनेगा। देख सकते हैं आप, हम बनाए हैं I read. अब अगर जो कोई बंदा बोले कि किसी से कुछ पूछे कि सोहन तुम क्या कर रहे हो, तो बोलेगा सर अभी मैं पढ़ रहा हूँ, आपसे बाद में बात करता हूँ। तो वो बाद में बात करेगा तो वो क्या हो जाएगा, वो वन टाइम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वन टाइम। तो वन टाइम में हम कैसे बनाएंगे, वो सोहन तो पढ़ रहा है, बाद में वो बात करेगा तो वन टाइम है, तो उसका बनेगा I am, I am reading, I am reading. इस तरीका से देखिए बन गया। अब यहाँ पर नेक्स्ट सेंटेंस जो है आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा, लिखा हुआ है वह खेल रहा है। क्या लिखा हुआ है, वह खेल रहा है। तो आप बनाइए किस तरीका से आप बनाते हैं, यह वन टाइम है या रेगुलर टाइम है, आप बनाइए। तो वह खेल रहा है, तो देख सकते हैं आप सबसे पहले ये वन टाइम है। क्या है, वन टाइम। तो वन टाइम है तो इसको हम कैसे बनाएंगे, इसको बनाएंगे he is playing, he is playing. इस तरीका से ये वन टाइम है। अगर जो बोले कि आपका बेटा डेली पाँच बजे दिखाई नहीं दे रहा है, तो समझ जाएंगे उसका माँ बोलेगी कि मेरा बच्चा खेल रहा है, तो समझ जाएंगे कि खेल रहा है मतलब उसका एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है, वो खेल रहा है, तो वो डेली खेल रहा है। तो डेली खेल रहा है तो उसको हम कैसे बनाएंगे, तो उसको बनाएंगे ही प्लेज, ही प्लेज, इस तरीका से। और जितने भी सेंटेंस है आप टोटल बनाइए और समझिए कि वन टाइम जो काम एक बार हो उसे वन टाइम तो present continuous tense में बनाएंगे, और जो रेगुलर हो रहा है उसे प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में बनाएंगे, जो डेली काम हो रहा है। तो इस ढंग से आप दस पंद्रह सेंटेंस बनाइए, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए प्रेजेंट tense का डिफिनेशन हम लिख दिए हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट tense का बनाने का नियम और continuous tense का अगले वीडियो में हम लिखा दिए हैं, तो अगले वीडियो को आप देखिए। और जो समझ में नहीं आता है वो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए।
बिना कमेंट नहीं करेंगे तो हमको पता कैसे चलेगा कि आप क्या-क्या सीखें, क्या-क्या नहीं सीखे। कमेंट करके बताइए कि सर ये नहीं सीखे, वो नहीं सीखे। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और कमेंट ज़रूर करिए। Thank you.